अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक स्नैक्स रेसिपी जो बहुत ही डिलीशियस, टेस्टी और बहुत ही क्रिस्पी होता है। तो बच्चों को तो बहुत ही पसंद होता है, तो आप इसको बच्चों के लिए ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, रेसिपी फॉलो करें, ज़रूर बनाएं और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें, हो सके तो कमेंट्स भी करें।
Russian kebab बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बोनलेस चिकन दो सौ ग्राम लिया है और इसको एक प्रेशर कुकर में डाल दिया है। और ये मैंने एक बॉल हरी मटर ली है, इसको भी मैं इसमें डाल दूँगी। और ये मैंने दो टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है, वो भी इसमें ऐड कर दिया है। एक छोटा चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड कर दिया है। आधा छोटा चम्मच हम इसमें काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और एक कप हम इसमें पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद हम प्रेशर कुकर को कवर कर देंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम पर चार सीटी आने तक पकाएंगे। जब चार सीटी आ जाएंगी तो हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और प्रेशर कुकर को ऑटोमेटिकली रिलीज़ होने देंगे। अब हम इसको खोल के देखते हैं तो ये मिक्सचर जो है ये रेडी हो चुका है। अब हम इसको मैश कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर एक ग्रेट की हुई गाजर ली है और दो उबले आलू हैं, इनको भी ग्रेट कर लिया है और दो हरी मिर्च हैं, इनको भी चॉप कर लिया है। और ये थोड़ा सा हरा धनिया है, इसको भी मैंने कट कर लिया है। और इन सब चीज़ों को अब हम इस मिक्सचर में ऐड कर देंगे और इसे हम ऐड करने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो अब ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका है और अब हम इसको कबाब का शेप देंगे। तो उसके लिए हम थोड़ा सा इसका मिक्सचर का पोर्शन लेंगे और इसको हम अपने हाथों पर इस तरह से रखकर कबाब का शेप देंगे। बहुत ही मज़ेदार ये रेसिपी होती है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके बच्चों को ज़रूर पसंद आएगी इंशाल्लाह। तो इस तरह से हम सभी कबाब बना लेंगे।
तो ये देखिए सब कबाब बन चुके हैं।
अब हम एक बॉल में दो अंडे लेंगे, उन्हें बीट कर लेंगे और एक बॉल में हम सेवई लेंगे और इन कबाबों को इन अंडों में पहले हम डिप करेंगे और उसके बाद इसको हम सेवई के बॉल में डालेंगे और इसमें सेवई से कोट कर देंगे। तो इसको हम देखिए सेवई से कोट कर देंगे अच्छी तरह से। बस इसी तरह से हम सभी कबाबों को पहले अंडे में डिप करेंगे और उसके बाद हम सेवई से कोट कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए सभी कबाबों को हमने तैयार कर लिया है और अब हम इन कबाबों को फ्रिज में दस मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। अब हम एक पैन लेंगे, इस पैन में हम डेढ़ कप ऑयल डालेंगे और ऑयल को हम गर्म कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर। जब ये ऑयल गर्म हो जाएगा तो इन कबाबों को हम इसमें ड्रॉप कर देंगे और इन्हें गोल्डन होने तक हम फ्राई करेंगे। तो ये देखिए एक साइड गोल्डन हो चुका है, अब दूसरी साइड भी मैं इसको फ्राई कर लूँगी और जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगे हम इनको प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये सभी कबाब देखिए बनकर तैयार हो चुके हैं और अब हम इनको टमाटो केचप के साथ सर्व करेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को अगर मेरे आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर हो सके तो आप इसको शेयर भी करें और कमेंट भी करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।